हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। दोस्तों, आज का ये वीडियो मैंने आप सब लोगों को ऐसी जानकारी देने के लिए बनाया है जिससे कि आप लोग रियलिटी से परिचित हों, आप लोगों को पता चले और बिना मतलब में जो आप लोग फालतू परेशान हो रहे हैं उससे आप बच सकें। दोस्तों देखिए, जो केसेस चलते हैं वो तो अपनी जगह पे चलते हैं, लेकिन व्यक्ति जो मानसिक रूप से इन केसेस के दौरान परेशान रहता है ना, वो ज़्यादा बड़ी चीज़ है, वो ज़्यादा बड़ा हैरेसमेंट है। मैंने देखा है कि चाहे लड़के हों चाहे लड़कियां हों, दोनों ही केसेज में परेशान रहते हैं। लड़का इसलिए परेशान रहता है, उसका कहना होता है कि भाई मेरे ऊपर इतने सारे केसेस चल रहे हैं, इसके लिए मुझे दूसरी जगह ट्रैवल भी करना पड़ता है, फाइनेंशियली भी प्रॉब्लम है। लड़की इसलिए परेशान रहती है क्योंकि कुछ मामलों में ऐसा होता है कि लड़कियों के पास केसेस के लिए पैसे ही नहीं होते, क्योंकि वो अपने पति से अलग रह रही है और फिलहाल वो कोई काम भी नहीं कर रही है। कई बार होता है बच्चे की जिम्मेदारी भी होती है, ऐसे में वो जो भी केसेस कर रही होती है उसके पैसे की व्यवस्था पता नहीं कैसे कर रही होती है, और वो कुछ ही समय में फ्रस्ट्रेट भी होने लगती है कि मैंने केस तो डाल दिया, इतना पैसा भी लगा दिया, लेकिन मिल तो कुछ भी नहीं रहा है, कोर्ट में तो केवल डेट लग जाती है। इसी प्रकार से लड़का भी परेशान रहता है कि सर कुछ हो ही नहीं रहा है, दो साल हो गए हैं। तो ऐसे सभी लोगों को मैं कहना चाहूँगा, देखिए जो हमारी व्यवस्था है, जो हमारा जुडिशियल सिस्टम है, इसके अंदर अगर आप जाके देखेंगे तो कितने केसेस पेंडिंग है, आप इसका डेटा पहले चेक कीजिए, बहुत सारे केसेस पेंडिंग है। और ये व्यवस्था जो है वो लोअर कोर्ट से लेके हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में आप देखो कितनी अपील, कितना सब कुछ पेंडिंग है। यानी ऐसा तो पॉसिबल है नहीं कि आपका जो केस है प्रैक्टिकली उसकी डेट हर पाँच दिन के बाद लगा दी जाए, फिर तो बाकी लोग कहाँ जाएंगे। तो सभी को देख के चलना है। तो जो कोर्ट में डेट्स लगती हैं वो काम के अकॉर्डिंग लगती हैं, जैसा भी वर्क पेंडिंग होता है उसके अकॉर्डिंग डेट्स लगती हैं और उसके अकॉर्डिंग काम होता है। यानी ये तो चीज़ क्लियर है कि भाई टाइम लगना तय है, यहाँ पर टाइम लगेगा। अब यह आपके ऊपर है कि टाइम लगना है, आप इस रियलिटी को एक्सेप्ट कर लो या फिर हर डेट पे चिल्लाते रहो, रोते रहो कि कुछ हो नहीं रहा है, कुछ हो नहीं रहा है, कुछ हो नहीं रहा है। कैसे आपको केस लड़ने है, तय आपको करना है, रोके लड़ने या इस चीज़ को एक्सेप्ट करके लड़ने कि भाई टाइम लगेगा। जो हो रहा है, जो आपने केस कर दिया उसकी प्रोसीडिंग तो चली रही है, साथ ही साथ अपनी लाइफ को एंजॉय करो। इससे पहले भी मैं बहुत सारे वीडियो इस चीज़ पे लेकर के आ चुका हूं कि यदि आप ये वेट करते हो कि पहले मेरा ये केस निपट जाए फिर मैं अपना जीवन जीऊंगा, तो आपकी पूरी लाइफ खत्म है, पूरी लाइफ बर्बाद है, क्योंकि इनका कोई अंत नहीं है और केवल कहने से कुछ नहीं होता ना। आप देखो सिंपल, आप कोई सा भी जजमेंट उठा के देख लो, उसमें देख लो मामला कब दर्ज हुआ, कब से उनके मैट्रिमोनियल विवाद शुरू हुआ और कब जजमेंट आ रहा है। कोई मामला 2011 में शुरू हुआ तो 2022 में जजमेंट आ रहा है, कोई मामला 2004 में शुरू हुआ तो अब 2022 में जजमेंट आ रहा है। तो ये रियलिटी आपके सामने तो है। कौन से कितने जजमेंट आप लोगों को ऐसे मिलते हैं जिसमें दो साल में फैसला हो गया, तीन साल में फैसला हो गया? नहीं हो सकता ना, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। 498 की एफआईआर होती है, कई बार दस दस गवाह होते हैं, प्रोसिक्यूशन को सारे गवाह पेश करने हैं, किसी गवाह को आप एक नोटिस भेजते हो नहीं आता है, चार पांच डेट खराब हो जाती है, साल भर तो एक ही गवाह में निकल गया। अब कई बार होता है एफआईआर के दस गवाह हैं तो दस गवाहों में कितना टाइम चला जाएगा आप सोचिए। तो बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पर, कुछ चीजें ऐसी हैं जो किसी के भी हाथ में नहीं है। इन शॉर्ट हम ये बात कर रहे हैं कि भाई अगर आपका कोर्ट में केस चल रहा है उसमें टाइम लगना स्वाभाविक है, समय लगेगा। अगर आप समय नहीं लगाना चाहते तो फिर आपके लिए राय यही है कि इन सब मामलों में पड़िए ही मत। अगर आप इन सब मामलों में पड़े हैं, इनमें टाइम लगेगा, टाइम आपको देना पड़ेगा और अपनी मेंटेलिटी ऐसे रखनी पड़ेगी कि आपको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, साइड बाई साइड आपका केस चल रहा है और साथ ही साथ आप अपनी लाइफ में जो करना है वो कर रहे हो।
अपनी लाइफ को मत रुकने दीजिए इस वजह से कि ये केस चल रहा है, पहले ये केस निपटे फिर मैं कुछ करूंगा, ऐसा कभी नहीं होगा। और जब तक ये केस निपटेंगे तब तक आपकी कुछ करने की उम्र चली जाएगी। तो इसलिए अब जो हो गया सो हो गया, उसको एक साइड में रख करके अपने जीवन में आगे बढ़ना सीखिए। बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं सर मैं डिप्रेशन में हूँ, बहुत सारे लोग कहते हैं सर मैं नौकरी छोड़ के बैठा हूँ, बहुत सारे लोग कुछ और कहते हैं ऐसा हो गया वैसा हो गया। इन सबसे होगा क्या? केवल आप लाइफ ही तो खराब कर रहे हो। अगर आपका केस अगले दस साल तक चलता है तो दस साल में आपकी एज कहाँ पहुंच जाएगी? अगर आज थर्टी फाइव है तो फिर फोर्टी फाइव होगी, अगर आज फोर्टी है तो फिर फिफ्टी होगी, बचेगा क्या आपके पास? इसलिए दोस्तों कुल मिला के यह है कि रियलिटी को एक्सेप्ट करो और अकॉर्डिंगली अपनी लाइफ को आगे मूव करो, साथ साथ केसेस चलाते रहो। अब कुछ लोग ऐसे भी आते हैं, सर मेरे पास तो बहुत सारे सबूत हैं, मेरा तो जो मामला बिल्कुल सच्चा है, मेरे ऊपर जितने आरोप लगाए सारे झूठे हैं, अब तो मेरा मामला जल्दी खत्म हो जाएगा ना। क्या फर्क पड़ा उससे, आपके पास सारे सबूत हैं, प्रोसीडिंग्स तो वैसे ही चलेंगी जैसे चलनी है। आपके सारे सबूत है तो कोई कोर्ट आपको ये तो कह नहीं देगी कि लाओ पहली डेट पे मुझे सारे सबूत दे दो और मैं आपको बरी कर दूं। ट्रायल तो ट्रायल की तरह ही चलेगा, जो एविडेंस की स्टेज है वो भी वैसे ही चलेगी, जो प्रोसिक्यूशन एविडेंस होना है वो भी वैसे ही चलेगा, मतलब जो प्रक्रिया है ना वो वैसे ही चलनी है। तो ये मैं जस्ट आपको क्लैरिटी देना चाहता हूं कि आपके मन में जो गलत फहमियां हैं ये स्टार्टिंग में ही दूर हो जाए। ऐसा ना हो कि शुरू में तो आप ये सोच के चले मेरे पे तो बहुत सारे सबूत हैं, मैं तो यूं बाहर आऊंगा इससे, लेकिन ऐसा नहीं है। ठीक है, सबूत आपके पास है, उससे ये सुनिश्चित होता है कि मामला अगर झूठा है तो लास्ट में आपके फेवर में आएगा। लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि मेरे पास सबूत है तो बहुत जल्दी मामला खत्म हो जाएगा, बहुत जल्दी डाइवोर्स मिल जाएगा, जल्दी जैसी कोई चीज कोर्ट में नहीं होती है। ये रियलिटी है। मामला सच्चा है, मामला झूठा है, मामला जैसा भी है, लेकिन जो भी मामला होता है वो प्रोसीडिंग के अकॉर्डिंग ही चलता है। अब दोस्तों बहुत सारे लोग इसमें नेगेटिव कमेंट भी कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, हमारा काम है जो सच्चाई, जो रियलिटी, जो रियल पिक्चर है वो आपके सामने रखें ताकि आप उसके अकॉर्डिंग चलें। अब मैं यहाँ बैठ के अच्छी अच्छी बातें करूं जिससे आपको सांत्वना मिले, लेकिन वो बातें सही नहीं है, तो उन बातों का फायदा क्या है? आप यहाँ से वीडियो देख के खुश तो हो जाएंगे, लेकिन उसके बाद जब रियलिटी आपके सामने आएगी तो वो कुछ और ही होगी। उस समय में आपकी मेंटल स्टेट पूरी चेंज हो जाएगी। तो बेहतर है कि पहले ही आपको रियलिटी पता हो और आप अपने माइंड को वैसे ही सेट करके कोर्ट में जाएं ताकि आपको दुविधा ना हो, आपको पहले से पता हो यार ये चीज़ होने वाली है, ऐसे होने वाली है, तो वो चीज़ हमारे लिए आसान हो जाती है। लेकिन जब कोई चीज़ हमें, हम कुछ और एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हमारे सामने कुछ और आ जाता है, उस समय पे फिर हम मेंटल बैलेंस अपना खो देते हैं। मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूं जो कि इन केसेज की वजह से बिल्कुल दुविधा में पड़े हुए हैं, परेशान हैं, अपना लाइफ, अपना करियर सब कुछ खराब कर चुके हैं, कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, घर पे बैठे हैं। तो इस स्टेज में खुद को मत आने दीजिए इन केसेज की वजह से। अगर आप आने देते हैं तो पूरी तरह से आपकी गलती है, जो दूसरे की गलती है उसके लिए केस चल रहे हैं। देखिए, जिसने भी गलत किया उसे आखिरी में भुगतना पड़ेगा, वो बात अलग है, लेकिन इन सब चीज़ों की वजह से अगर आप अपनी लाइफ को ख़राब करते हैं तो इसकी पूरी तरह से जिम्मेदारी आपकी है, ये डिसीजन पूरी तरह से आपका है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों मैं जो आपको समझाना चाहता था वो आप समझे होंगे और इस पूरे वीडियो को आप पॉजिटिवली लेंगे और थोड़ा सा अपनी समस्या से राहत पाएंगे। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.